नमस्कार, Cotton Complex Morning Podcast में आपका स्वागत है, आज सुकरवार 5 मार्च कल के सेजन की बात करें, तो कल जैसे हमने उमीद की थी, पूरे ही काउंटर में हमने गिरावट आते वे देखी, इंटरनास्ट में भी हमने देखा, कि यूएस कॉटन के अंदर 90 सेंड से मार्केट के सलता हुआ दिखाई दिया, जो करीबन नीचे के लेवल पे 86 सेंड के करणावा दिखाई दे रहा है, वहीं चाइना में भी हमने देखा कि कॉटन यान और कॉटन के प्राइजस में सवा परसंट से आधे परसंट की गिरावट थी, जिसका सीधा सीधा असर हम डोमेस्टिक मार्केट पे भी पड़ते वे देख रहे हैं, डोमेस्टिक मार्केट म तो मार्ज मैने की अगर बात करें तो मार्ज बांटक के अंदर भी हमने देखा कि प्राइज के अंदर गिरावट थी जो कहीना कहीं उमीद के मताबिगी था पर्डामेटल साइड हमने देखा कि CCI से जो सप्लाई थी वो कहीना के प्राइज पर एक इंपक्ट कर सकती है साथ में एक्सपोर्ट डिमांड इजबा अच्छी रहेगी जो प्राइजस में कोई फ्रीफॉल भी नहीं होने देगी अगरिंग टू ICAC जहां पर हमने देखा कि उन्होंने अपवर्ड रिवीजन किया है यह काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे टाइम पर अगर कंजम्चन अपवर्ड रिवाइज होती है तो कहीना कहीं यह पूरे ही कॉंप्रेक्स को एक सपोर्ट देता हुआ दिखाई देगा वहीं अगर हम कॉटन का जो फोरकास जनरली हम वैसे भी एक नेगेटिव व्यू रखते हैं कि जनरली प्रॉफिट बुकिंद लेकिन अरड़ी पिछले दो दिन में हमने जो कर्रेक्शन देखा है जिसके चलते लगता है कि आज मार्केट में सेकेंड हाफ में एक बाइंग आते वे दिखाई देगी सबसे पहले में कॉर्टन से डॉल केक्ट में कल लॉंग लिक्विडिशन हुआ है क्योंकि बार बार में प्राइज़ तेजी सो बीस के उपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है नो डाउट ऑन सपोर्ट है जो बाइसो चालीस का है ऐस अपनो लगता दिन के सेजिन में मार्केट में हो ला रहा है बडिन ओल सप्लाइज कंसर्ण के चलते प्राइज लग रहा है कि बाइसो से तैइसो बीस के विच्वें टेट करेगा और तेइसो बीस का लेवल तोडने पे हम एक बड़ी देजी की तरफ जाते विए दिखाई देगे चार्टी के लिए अगर हम देखे तो अब नेगेटिव में आ चुका है क्योंकि 200-day moving average की नीचे जा चुका है जो कहिना कई 85-60 85-80 के जो सपोर्ट 61.8% का रेटास्मेंट है यह ब्रीज करता है तो 83 तक का भी लेवल दिखा देगा चार्ट स्ट्रक्शर वीक हो चुका है एच्वीं को क्लाउड के नीचे है प्र प्राइजेश 2,240 के उपर होल्ड है कहीना कहीं उमिद्या प्राइजेश 2,290-220 का रेवल दिखा दे बट इच्वीं को क्लाउड के नीचे आना नेगेटिव संकेत है तो पोजिशन को थोड़ा कम रखी है बाइसो का इमिरेट सपोर्ट है और बाइसो अगर तोरता भी ह तो हमने देखा 200-day moving average एकी सो चालीस का है तो बाइसो के नीचे एकी सो चालीस पर जाके भाव रुपतावा दिखाई देगा पोजिशन थोड़ी कम रख नहीं है जब तक तक तेई सो बीस के उपर नहीं निकलता है पोजिशन हम कम करके चलेंगे जबकि आज मार्केट में पोजिशन थोड़ा कम करके चलना है जब तक तक तेई सो बीस के उपर नहीं निकले अधिक जनकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल से स्काइक पर सकते हैं इस चैनल में हम आपकर एक्यूटी कमाउंटिक करनसी के अप्रेट लाते रहेंगे वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेर जरूर कीजिए धन्यवाद